तो हेलो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम लोग देखेंगे क्लास टेंथ के अंदर हिंदी, या बोले तो अगर तुम एट्थ में भी हो, बिहार बोर्ड से हो, एट्थ में हो या टेंथ में हो, एट्थ में तो तुम्हारा मेन हिंदी होने वाला है और टेंथ में तो तुम्हारी नॉन हिंदी अगर मैथिली लिए हो या फिर उर्दू लिए हो तो यहाँ पर तुमको नॉन हिंदी देखने के लिए मिल जाता है। तो दूसरे नंबर का चैप्टर है और चैप्टर का नाम है ईदगाह। काफी अच्छी कहानी है यहाँ पर मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी गई है। देखो बहुत सारी कहानियां हैं जो मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा लिखी गई है, जिनमें से अगर बात करें दो बैलों की कथा और पंच परमेश्वर, अगर तुमने पढ़ा है तो उनकी जो कहानियां है ना, उनकी, उनके बारे में हम बता दें तुमको। एक जो रीडर होता है, जो पढ़ने वाला होता है, उसका अटेंशन यानी कि ध्यान खींचने की क्षमता रखता है। मतलब कहानी का ताना बाना इस प्रकार से बुना होता है, अगर तुम पढ़ोगे तो अंदर अंदर खींचते हुए चले जाओगे, तुम्हारे मन में जिज्ञासा जगेगा कि आगे क्या होने वाला है कहानी में, और हर एक बात को गहराई से यहाँ पर, साथ ही साथ भारतीय समाज की जो झलक है, भारतीय लोगों की जो झलक है, वो इनकी कहानी में देखने के लिए मिलता है मुंशी प्रेमचंद जी के कहानी। तो यहाँ पर हम देखेंगे ईदगाह कहानी जो है लिखा गया है <coughs> मुंशी प्रेमचंद जी के द्वारा। इस कहानी में क्या बातें कही गई है, आओ हम बात करते हैं। बेसिकली इस कहानी की बात करें तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो प्रेमचंद्र द्वारा रचित यह कहानी बाल मनोविज्ञान पर आधारित है। बाल मनोविज्ञान क्या होता है? तो बाल मनोविज्ञान एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें बच्चे के हाव भाव, व्यवहार पर जो आसपास का माहौल होता है, ठीक है, या घर परिवार का जो माहौल होता है, उसका क्या असर पड़ता है, ये बाल मनोविज्ञान अध्ययन करता है। तो बेसिकली ये कहानी हमको बाल मनोविज्ञान से ही जोड़ता है कि एक छोटा सा बच्चा जब छोटा होता है तो किस तरह का माहौल परिवार में है, किस तरह के लोगों से उसका रोज का वार्तालाप होता है, ये सारी बातें उनको किस प्रकार से प्रभावित करती है, यही के बारे में हम यहाँ पर जानने वाले हैं। यह कहानी वंचित के बचपन परिस्थितियों पर मार्मिक ढंग से टिप्पणी करती है। अभावग्रस्त जीवन बाल मन को वयस्क की तरह सोचने के लिए मजबूर करता है। साथ ही साथ हमको इस कहानी में हम समझने वाले हैं कि एक छोटा सा बच्चा है, उसके जीवन में बहुत सारे अभाव हैं। अभाव का मतलब कमियां हैं, है ना। मान लो कोई ऐसा बच्चा है जो गरीब परिवार से बिलोंग करता है, तो जाहिर सी बात है जो दूसरे परिवार की तरह उसको ना ही कपड़े मिलेंगे, ना ही खिलौने मिलेंगे, हो सकता है एजुकेशन में भी समस्या हो। तो वो जो जिसको वो बच्चा जिसको हर कुछ मिला है, सब सारी सुख सुविधाएं मिली है, और वो बच्चा जिसको कम सुख सुविधाएं मिली है, दोनों में एक अंतर तुमको देखने के लिए मिल जाएगा। और इस कहानी में मैं मुख्य रूप से मेनली हम यही बात करने वाले हैं, ठीक है। हामिद खिलौने की जगह अपने दादी के लिए चिमटा खरीद कर लाता है और दादी अमीना यह दृश्य गहरी संवेदना की अभिव्यक्ति का कारण बनता है। दादी को लगता है काश इस बच्चे को भी वह सब कुछ मिलता जो पड़ोस के बच्चे को मिलता है, ठीक है। यहाँ पर जो बेसिकली हम बात करने वाले हैं ना, हामिद नाम के एक बच्चे की कहानी है।
अब मेला लगता है, गांव के मेले में हामिद जाता है और वहां पर बहुत सारी चीजें होती है, खिलौना होता है, मिठाई होती है, लेकिन हामिद इन सब चीजों को नहीं देखता है, बल्कि वह खरीदता है इसको रोटी बनाने वाला चिमटा, क्योंकि उसकी दादी के पास रोटी बनाने का चिमटा नहीं था और उनका हाथ जल जाया करता था। अब अगर कोई दूसरा बच्चा होता ना तो यहाँ पर चिमटा नहीं लेकर के कुछ और खरीदता, खिलौने खरीदता, मिठाइयां खरीदता, लेकिन हामिद चूंकि उसका जीवन अभावों में बीता है, सुख सुविधा उसके जीवन में नहीं है, इसलिए समय से पहले वो बड़े व्यक्ति की तरह, बड़े लोगों की तरह सोचने लगा है। तो ये सारी बातें जो है इस कहानी में हम लोग जानने वाले हैं। तो देखते हैं कहानी की शुरुआत। रमजान के पूरे तीस रोजे के बाद आई है ईद। गांव में कितनी हलचल है, ईदगाह जाने की तैयारी हो रही है। अगर हम बात करें, तीस दिनों का रमजान होता है जिसमें तीस रोजे रखे जाते हैं और तीस रोजों के बाद जो है जब फाइनली रमजान खत्म होता है तो ईद आती है। ईद में लोग एक साथ मिल करके नमाज पढ़ते हैं और वहां पर जो है एक अलग सा उत्साह बच्चों में देखने को मिलता है, है ना। ईद ले लो या कोई भी पर्व त्योहार ले लो, बच्चों में एक अलग ही उत्साह मिलता है। जो त्योहार होते हैं वो मुख्य रूप से बच्चों का ही त्योहार होता है, है ना। चारों तरफ हलचल है, लड़के सबसे ज्यादा पसंद है, बच्चे सबसे ज्यादा पसंद तो होंगे ही, चाहे लड़के हो चाहे लड़कियां हो, क्योंकि जो त्योहार है वो बच्चों के लिए ही होता है। उनकी जेबों में कुबेर का धन जो भरा है, बार बार जेब से अपना खजाना निकाल कर गिनते हैं और खुश होकर फिर रख देते हैं। अब देखो, कोई भी चाहे ईद हो चाहे कोई और त्योहार हो, कहीं पर मेला लगा हो, तो बच्चों को यहाँ पर पैसे देखने के लिए, मेला देखने के लिए या घूमने के लिए, मिठाई खाने के लिए, खिलौना खरीदने के लिए पैसे दिए जाते हैं, अगर वह अगर परिवार की आर्थिक स्थिति ठीक है तब, ठीक है। तो यहाँ ईद की बात चल रही है। जब ईद का त्योहार आता है तो बहुत सारे बच्चों के पास धन होता है, वो बच्चे बार बार क्या करते हैं, अपने जेब से धन निकालते हैं, देखते हैं, बार बार गिनते हैं और ये सोचने में लगे हुए हैं कि अगर हम मेला मतलब जहां पर नमाज पढ़ी जाएगी वहां पर बहुत सारी दुकानें भी बाहर में लगी हुई, तो वहां पर जाकर हम क्या क्या खरीदने वाले हैं, इसके बारे में यहाँ पर बच्चे सोचते हैं। महमूद के पास बारह पैसे हैं। अब देखो ये कहानी जिस समय में लिखा गया है ना, उस समय बारह पैसे बहुत हुआ करते थे। तो महमूद के पास बारह, ये जो है कहानी के कुछ पात्र हैं। मोहसिन के पास पंद्रह पैसे हैं, इनसे तो अनगिनत चीजें खरीद सकते हैं। अब ये देखो, महमूद के पास बारह पैसे हैं और यहाँ पर दूसरा जो है पात्र वो है मोहसिन के पास पंद्रह पैसे। तो ये काफी बहुत समय पहले का कहानी है, तो इतने रुपये में तो बहुत कुछ खरीदा जा सकता था उस समय। क्या क्या खरीदा जा सकता है? तो खिलौने, मिठाइयां, बिगुल, गेंद और ना जाने क्या क्या। और फिर सबसे ज्यादा पसंद हामिद है। अब हामिद के बारे में बात करते हैं यहाँ पर। वह चार पांच साल का गरीब सूरत दुबला पतला लड़का जिसका बाप गत वर्ष हैजे की भेंट चढ़ गया। हामिद कैसे फैमिली से बिलोंग करता है? ना ही उसकी माँ है, ना ही उसके पिताजी है, दोनों का ही देहांत हो गया है। और हामिद जो रहता है वो अपनी दादी के साथ रहती है, रहता है, ठीक है।
अब हामिद अपनी बूढ़ी दादी अमीना की गोद में सोता है। अभागिन अमीना अपनी कोठरी में बैठे रो रही है। आज ईद का दिन है और उसके घर में दाना नहीं है। इस अंधकार और निराशा में वो डूबी जा रही है। अब अमीना के साथ समस्या ये थी कि किसी तरह से भी वो घर को चला रही थी। अब हमारे जीवन में देखो, है ना, ज़िंदगी और मौत किसी के बस में नहीं होता है। अगर परिवार से कोई व्यक्ति चले जाए ना तो वहाँ पर कोई ना कोई ऐसा, क्या बोल सकते हैं, कुछ ना कुछ ऐसा तो हमको मिलता है जिसके लिए जीना पड़ता है। तो अमीना के साथ भी यही है, बहू बेटे दोनों का देहांत हो गया, लेकिन एक छोटा सा बच्चा हामिद है, उसके लिए तो उसको जीना है, किसी तरह से वही घर को चला रही है। अब अमीना परेशान है, ईद आ गया है, बहुत सारे लोगों को सेवैया देना है, मिठाइयाँ देनी है, ठीक है, साथ ही साथ हामिद बच्चा है, उसको भी तो खेलने के लिए पैसे देने, मेला घूमने के लिए पैसे देने हैं, ताकि वो और बच्चे की तरह मिठाई खा खरीद सके, खिलौने खरीद सके। ये सारी बातें अमीना घर में बैठ करके सोच रही है और रोना भी आ रहा है कि कैसा, कैसी ज़िंदगी है। चलो अपना ज़िंदगी तो बीत गया, लेकिन हामिद तो अभी बच्चा है, उसका क्या कसूर है? हामिद को तो वो सारी सुख सुविधा मिलना चाहिए ना जो और दूसरे बच्चे को मिलता है। तो ये सोच रही है अमीना बैठ करके। आ, इसके बाद हामिद आता है और बताता है, बोलता है तुम डरना नहीं अम्मा, मैं सबसे पहले आऊँगा और बिल्कुल ना डरना। हामिद बोलता है तो कोई ना मेला देखने जा रहे ना, डर क्यों रही है, रो क्यों रही है? बच्चा को कौन बताए कि इसलिए नहीं रो रही है कि वो डर रही है, बल्कि इसलिए रो रही है क्योंकि उसके पास धन ही नहीं है। ईद के समय में एक दूसरे से मिलना होता है, एक दूसरे को सेवैया देना होता है या मिठाइयाँ देनी होती है, है ना। साथ ही साथ हामिद बच्चा है, उसको पैसा देना है, अमीना के पास तो है ही नहीं, है लेकिन कम है ना, तो इसलिए अमीना उदास थी। ये हामिद को लगा शायद हो सकता है हम मेला देखने जा रहे हैं इसलिए दादी उदास है। तो अगर बोलती है तुम बिल्कुल मत डरना दादी, अम्मा हम जाएँगे और तुरंत आएँगे, इसमें क्या रोने की बात है। अमीना का दिल कचोट रहा था, गाँव के बच्चे अपने अपने बाप के साथ जा रहे थे। अब यहाँ पर देख समझो, अमीना इसलिए भी परेशान थी कि हामिद कैसे जाएगा मेला, क्योंकि और सारे बच्चों को मम्मी है पापा है, वे सारे जाने वाले हैं, बट यहाँ पर हामिद के पास ना उसके मम्मी है ना उसके पापा है, तो हामिद कैसे जाएगा मेला। एक छोटा सा पाँच छह साल, चार पाँच साल का, छह साल का लड़का है, वो अकेले किस तरह से जा पाएगा और किस तरह से आएगा, ये जो है अमीना को इस बात का डर लगा हुआ है। कहीं खो जाएगा, नन्ही सी जान है, तीन कोस चलेगा और तीन कोस दूर है उसके घर से जहाँ पर ईद की नमाज़ पढ़ी जा रही है। पैर में छाले पड़ जाएँगे, जूते तो नहीं है, वो थोड़ी थोड़ी दूर पर उसे गोद में ले लेगी, लेकिन वहाँ सेवैया कौन पकाएगा, धोबिन। अब यहाँ पर अमीना सोचती है ना कि हो चलो हम भी चले जाते, हम ही चले जाते हामिद के साथ, बट घर में भी बहुत सारी कामें हैं, जो लोग आएँगे उसको मिठाइयाँ देना है, है ना, सबको ईद की मुबारकबाद देना है। तो अगर हम चले जाएँगे हामिद के साथ, अगर हम चले जाते तो हो सकता था अगर वो थकता तो हम गोद में उठा लेते। ये अमीना सोच रही है कि अगर हम हामिद के साथ चले जाते तो अगर वो थकता तो गोद में उठा लेते कुछ देर के लिए, ये हम तो नहीं जा पाएँगे, तो कैसे जाएगा हामिद।
आगे देखो, गाँव में, गाँव से मेला चला और बच्चों के साथ हामिद भी जा रहा था, उसके पैरों का तो जैसे पर लग गए हो। कभी कभी कोई लड़का कंकरी उठाकर आम पर निशाना लगता, माली अंदर से आदि आता, गाली देता और निकलता लड़के खूब तो बहुत सारे बच्चों के साथ अब निकल गया हामिद मेला देखने के लिए, ठीक है, मेला देखने के लिए निकला। तो और बच्चों के साथ देखो एक अलग ही उत्साह होता है बच्चों के मन में, अगर कोई पर्व आ जाए, त्योहार आ जाए, तो बच्चों के मन में एक अलग ही उत्साह होता है। सबसे ज्यादा खुश जो है वो बच्चे होते हैं। इस तरह से हामिद भी खुश है, भाई मेला देखने जा रहे हैं, और कुछ शैतानियां भी करते हुए बच्चे जा रहे हैं। कई बार रास्ते में आम का पेड़ मिलता है, बगीचा मिलता है, उस पर पत्थर पत्थर से हमला कर देता है बच्चा सब। जो आम को देखने वाला माली है वो बाहर आता है, बच्चों को डांटता है, लेकिन बच्चों को क्या, बच्चा बच्चा है, उसको क्या फर्क पड़ना है, वो क्या करता है हंस करके फिर आगे निकल जाते हैं, ठीक है। ईदगाह आ गई, ऊपर इमली के घने वृक्ष की छाया, नीचे पक्का फर्श। अब ईदगाह आ गया, ईदगाह के दृश्य का वर्णन किया गया है। चारों तरफ से पेड़ लगे हुए हैं, है ना, और छाया भी है। नीचे जो है ईदगाह में नीचे जो है वो पक्का फर्श किया गया है। रोजेदार की पंक्तियां एक के पीछे दूर तक चली गई है, और जितने भी रोजे रखने वाले थे या फिर जितने भी लोग वहां पर पहुंचे थे ईद में, सभी लोग एक के पीछे एक लाइन लगा के खड़े हैं। यहाँ कोई धन और पद नहीं देखता, और ये सबसे बड़ी बात है। यहाँ पर जब ईद का नमाज पढ़ने के लिए जा, जाता है या लोग जाते हैं, तो वहां पर कोई ऐसा नहीं कोई छोटा है कोई बड़ा है, इस हिसाब से वहां पर लाइनें लगेगी, उस हिसाब से लोग नमाज अदा करेंगे ईद का। वहां पर सभी लोग समान हैं, सभी लोग समान हैं। जो जिस समय जहां पर आ गया वो उस समय वहां पर नमाज पढ़ेगा, छोटा बड़ा यहाँ पर नहीं देखा जाता है। इस्लाम के नजर में सभी लोग समान है। ऐसे तो बात करें ना तो ईश्वर एक है, और ईश्वर की नजर में सभी उनके चाहने वाले एक हैं, उनमें कोई अंतर नहीं। और सबसे बड़ी धर्म जो है ना वो मानवता है। क्या हिंदू क्या मुस्लिम, कब तक करेंगे ये हिंदू मुस्लिम, है ना। फिलहाल कहानी पे आते हैं, इन सब बातों के लिए समय और निकालेंगे किसी और वीडियो में। लाखों सिर एक साथ सिजदे में झुक जाते हैं, फिर सब सबके साथ खड़े हो जाते हैं, एक साथ घुटने के बल बैठ जाते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली जो नमाज पढ़ा जाता है उसका वर्णन किया गया है कि घुटने पर बैठ करके फिर सजदे में लाखों हजारों जो सैकड़ों सिर होता है वो एक साथ नीचे झुकते हैं, फिर एक साथ उठते हैं, तो नजारा भी थोड़ा सा एकदम सुंदर बनता है। कई बार यही क्रिया होती है जैसे बिजली के लाखों बत्तियां एक साथ प्रदीप्त हो रही हो और एक साथ बुझ रही हो। नमाज खत्म हुआ, लोग आपस में गले मिले। यह ऐसा होता है कि ईद का नमाज जब अदा हो जाए, खत्म हो जाए, तो लोग आपस में एक दूसरे को बधाई देते हैं और गले मिलते हैं। इसके बाद तब मिठाई और खिलौने की दुकान पर धावा होता है। जो बच्चे थे अब वो चले जाते हैं मिठाई और खिलौने का जो दुकान लगा था उस ओर निकल जाते हैं। तरह तरह के खिलौने हैं, सिपाही है। अब खिलौने का कुछ नाम है ना, उसको याद रखना क्योंकि क्वेश्चन में आने वाला है। तो कौन कौन से खिलौने बच्चे को देखने के लिए मिलते हैं? सिपाही है, गुजरिया है, राजा है, वकील है, भिस्ती है, धोबिन है, साधु है। ये सारे खिलौने हैं जो बच्चों का नजर जिस पर पड़ता है या जो खिलौने की दुकान में।
महमूद सिपाही लेता है, ये भी याद रखना, महमूद सिपाही खरीदता है, खाकी वर्दी और लाल पगड़ी वाला, कंधे पर बंदूक रखे हुए। मोहसिन भिस्ती खरीदता है, ठीक है, कमर पर मसक रखे हुए। नूर वकील से प्रेम करता था तो काला चोगा वाला नीचे सफ़ेद अचकन के एक हाथ में कानून का पोथा लिए हुए। तो यहाँ पर देखेंगे मोहसिन क्या खरीदता है, नूर नूर वकील खरीदता है, ठीक है, ये याद रखना। एक बार ऊपर से हम बता दे रहे हैं, थोड़ा सा याद रखना। यहाँ पर खिलौना कौन कौन सा है? सिपाही है, गुजरिया है, राजा है, वकील है, भिस्ती है, धोबिन है, साधु है, ये सारे खिलौने हैं। महमूद सिपाही खरीदता है, जो खाकी वर्दी पहना हुआ है और लाल पगड़ी पहना हुआ है, कंधे पर बंदूक रखा हुआ है। साथ ही साथ मोहसिन भिस्ती खरीदता है, नूर वकील खरीदता है, ठीक है। तब दो दो पैसे के खिलौने थे। हामिद के पास कुल तीन पैसे थे। इतने महँगे खिलौने वह कैसे ले? कहीं हाथ से छूट गया तो चूर चूर हो जाएगा, पानी पड़ा तो सारा रंग धुल जाएगा, ऐसे खिलौने लेकर क्या करेगा? अब हामिद के मन में भी एक एक बार को तो देखो, हामिद के मन में आता है भाई सब खिलौना ले रहा है, खेलने बच्चा है तो खेलने का मन तो करेगा, बट वो सोचता है कुछ देर के लिए कि अगर मान लो खिलौना ले ले, कहीं हाथ से छूट गया तो मिट्टी का खिलौना टूट जाएगा, कहीं अगर बारिश में भींग गया तो फिर उसका रंग धुल जाएगा, तो उस खिलौने का क्या यूटिलाइज होगा हमारे जीवन में? ये हामिद के मन में आता है। कोई बोल सकता है क्या चार या पांच या छह साल का, पांच या छह साल का बच्चा ऐसा सोच रहा है? बिल्कुल नहीं। ये जो हामिद की सोच है कहां से आ रही है? वो जो अभाव में वो जीवन जिया है, वो पैसे की अहमियत को समझ गया है, जो मुश्किलें वो झेला है, इस वजह से उसका दिमाग इस प्रकार से ट्रेंड हो गया, इस प्रकार से बातें उसके दिमाग में आ रही है। सब अपने अपने खिलौने की तारीफ कर रहे हैं। हामिद ललचाई आंखों से खिलौने को देख रहा है, चाहता कि जरा देख के लिए आ, सही उन्हें वह हाथ लगा सके। अब बच्चा बच्चा होता है, मन तो उसका भी होगा खिलौनों के साथ खेले। हामिद भी चाहता है कि कोई अगर उसको खिलौना दे दे तो एक बार वो खेल ले। वह हाथ भी आगे बढ़ाता है, लेकिन लड़के इतने त्यागी नहीं होते, विशेषकर जब अभी नया शौक है, हामिद ललचाता रह जाता है। हामिद चाहता भी है थोड़ा दिखा दो यार, खेल लेते खिलौने से क्या दिक्कत है, परमानेंट थोड़ी ले रहे तुम्हारा खिलौना, खेल के दे देंगे, देख के दे देंगे, बट कोई नहीं देता है। कोई भी बच्चा जो हाँ, दूसरे बच्चे हैं, यहाँ पर मोहसिन है, ये सब कोई यहाँ पर हामिद को खिलौना नहीं देता। आगे देखो, मिठाइयों की दुकानें आती है, किसी ने रेवड़ियां ली, किसी ने गुलाब जामुन, किसी ने हलवा लिया और मजे से खाया। खिलौने में सभी बच्चे खिलौने खरीदते हैं, लेकिन हामिद यहाँ पर सोचता है कि उस खिलौने का लेकर क्या करेंगे, खिलौना तो बेकार हो जाएगा, हो सकता है टूट जाए गिर करके, रंग उतर जाए उसका। तो तीन पै, दो पैसे खर्च करना बहुत ज्यादा समझदारी वाली बात नहीं है। ये हामिद के मन में, जो पांच या छह साल का लड़का है, उसके मन में ये बातें आती हैं। फिर आता है मिठाई की दुकान, अलग अलग मिठाइयां हैं। कौन कौन सी मिठाइयां? रेवड़ियां हैं, गुलाब जामुन है, हलवा है। सारे बच्चे खरीदते हैं और बड़े चाव से खाते हैं। लेकिन हामिद क्या करे भाई, यहाँ भी उसके पास तीन पैसे हैं। मोहसिन उसकी ललचाई नजरों को देखता है। अब बच्चा है हामिद, खाना तो है उसको, खिलौने से खेलना तो है उसको, बट उसके पास पैसे नहीं है, तीन ही पैसे हैं, कैसे खर्चा कर दे वो पैसे को, कैसे खर्चा कर दे।
मोहसिन उसकी ललचाई नजरें देखकर कहता है, हामिद रेवड़ी ले खा, कितनी खुशबूदार है। जैसे ही हामिद हाथ फैलाता है, मोहसिन रेवड़ी अपने मुंह में रख ले। ये बच्चों में होता है ना, तो यहाँ पर इसका मोहसिन का बात किया गया कि रेवड़ी खा रहा था और हामिद उसको देखा देखे जा रहा था। तो मोहसिन बोलता है, बाबू खा लो यार, क्या दिक्कत है, दोस्त है ना हम दोनों, खा लेते हैं, आ जाओ। तो वो हामिद की तरफ बढ़ाता तो सही आता है, लेकिन फिर जब हामिद मुंह खोलता है तो वो जो रेवड़ी है वो खुद अपने मुंह में डाल लेता है, मतलब हामिद को ललचा देता है। महमूद, नूर और सम्मी खूब तालियां बजाकर हंसने लगते हैं और सारे बच्चे हंसने लगते हैं। <coughs> आगे देखो, मिठाइयों की दुकान के बाद लोहे की चीजें चीजों की दुकान आती है। खिलौने की दुकान यहाँ पर खत्म हो गया, बच्चों ने घूम लिया। मिठाइयों का दुकान यहाँ पर खत्म हो गया, बच्चों ने घूम लिया। अब आता है लोहे की सामान, जहां पर अलग अलग लोहे का सामान बिकता है। लड़कों के लिए यहाँ कुछ भी आकर्षण नहीं था। दूसरे जो बच्चे थे उसको यहाँ पर कुछ भी खेलने वाला तो था नहीं, क्योंकि घर में जो यूटिलाइज होने वाला सामान होगा, यूज होने वाला सामान होगा, वही वो सामान लोहे की दुकान पर होगा। तो दूसरे बच्चों के लिए यहाँ पर कुछ नहीं था लोहे की दुकान पर, सारे आगे बढ़ गए। बट हामिद लोहे की दुकान पर रुक जाता है और उसको वहां पर नजर आता है एक चिमटा, और उसको यहाँ पर समझ में आता है या याद आता है कि दादी अम्मा जो है वो खाना बनाती है, उनका हाथ जल जाता है, तो क्यों नहीं इस तीन पैसे में चिमटा खरीदा जाए, ठीक है। और फिर अगर हम चिमटा ले जाते हैं तो दादी माँ बहुत प्यार भी करेगी हमको, सोचेगी मेरा बच्चा कितना समझदार है, फिर उनकी उंगलियां भी नहीं जलेगी। ये एक पांच छह साल का बच्चा सोच रहा है, सोच सकते हो। अम्मा चिमटा देखते ही मेरा बच्चा अम्मा के लिए चिमटा लाया है, हजारों दुआएं देंगी, फिर पड़ोसन और औरतें दिखाएगी। तो हामिद के मन में ये सारी बातें चल रहा है। जैसे ही अम्मा चिमटा देखेगी ना, बहुत ज्यादा खुश हो जाएगी, बोलेगी मेरा बच्चा चिमटा लाया है, गले से लगा लेगी। फिर बाहर जो आस पड़ोस की महिलाएं हैं, जो लोग हैं, उसको भी बताएगी कि मेरा बच्चा कितना समझदार है, है ना, चिमटा लाया मेले से खरीदने के लिए, ठीक है। आगे देखो, दुकानदार से बड़ी मुश्किल से मोल भाव करके हामिद ने तीन पैसे में वो चिमटा ले लिया। उसे कंधे पर रखा मानो बंदूक है, और शान से करता हुआ साथियों के पास आया। जितने भी बच्चे थे, चिमटा पकड़ा, कंधे पर उठाया और बच्चों के पास आ गया। जाहिर सी बात है, और बच्चे ने खिलौने खरीदा था, मिठाइयाँ खाई थी, तो उसके समझ में चूंकि उसका जीवन और दूसरे जो बच्चे उसका जीवन अभाव में नहीं बीता था, तो वो कैसे समझ पाता कि हामिद ने चिमटा क्यों लिया है। तो दूसरे बच्चों ने उसका मजाक उड़ाया, हाँ ये क्या है, ये क्या उठा के ले आओ तू, ये चिमटा किस काम है, ये खेलोगे कैसे, हैं, ये ये लेके क्या करने वाले हो, ये तो कोई खिलौना ही नहीं है, ये बोल रहा है दूसरा बच्चा उसको। हामिद अब जवाब देता है, क्यों नहीं, अगर हम मान लो कंधे पर रख देंगे ना तो ये तो बंदूक बन जाएगा। मतलब हामिद बोलता है रुको जरा, अगर इस सबको कंधे पर रखते हैं तो बंदूक बन जाएगा, हाथ में ले लिए तो फकीर का चिमटा हो गया, चाहे तो मंजीरे का काम ले सकता हूं, और तुम्हारे तुम लोग पास जितने भी खिलौने हैं अगर चिमटा से मारे ना तो सारे खिलौने चूर चूर हो जाएंगे, तुम्हारा खिलौना कहाँ टिक रहा है मेरे चिमटे के सामने। अब ये बात सुन करके और दूसरे बच्चे जो है वो सकते में आ गए, बात तो बिल्कुल सही कहा जा रहा है, एक चिमटा का तो इतना सारा उपयोग हो सकता है, बच्चे तो बच्चे होते, कन्विंस हो गया हामिद से।
अब सारे दूसरे बच्चे जिसने हामिद को ना ही मिठाइयाँ खिलाई थी, ना ही खिलौने से खेलने दिया था, अब सबके मन में आ रहा है भाई हमको तो हामिद थोड़ा चिमटा दिखाओ यार। तो हामिद भी समझदार यहाँ पर, ठीक है दिखा देते हैं, अपना खिलौना भी तो दे खेलने, खेलने के लिए। तो एक एक करके हामिद सबके खिलौने के साथ खेलता है और हर एक बच्चा जो है वो चिमटा के साथ खेलता है। तो ये बड़ा बढ़िया समय है हामिद के लिए, शौक भी पूरा हो गया, जो इच्छा थी वो भी पूरा हो गई और अपना काम भी निकल गया। सबने अपने अपने खिलौने देकर चिमटा पकड़ने का प्रस्ताव रखा, ये हो गया तुम्हारा। गांव पहुंचकर बच्चों ने अपने अपने खिलौने से खेला, पर थे तो वो मिट्टी के ही, कुछ ही देर में टूट गए। सारे बच्चों का खिलौना टूट जाता है, बट हामिद के पास है चिमटा। अब मियां हामिद हाल सुनिए, अमीना उसकी आवाज सुनते ही दौड़ी, गोद में उठाकर प्यार करने लगी। सहसा उसके हाथ में चिमटा देकर चौंकी, यह चिमटा कहाँ से लाया? जैसे ही हामिद अपने घर पहुंचा, उसकी दादी माँ बाहर आती है, दादी अम्मा बाहर आती है और चिमटा को देखती है। चिमटा को देखती है, पूछता है बाबू ये क्या है, ये कहाँ से लेकर के आए हो? आ, मैंने मोल लिया है। कितने पैसे पूछा जाता है दादी के साथ, कितने पैसे के लिए मोल? तीन पैसे। अब अमीना का माथा ठनका, इसको तो हम पैसा दिए थे खिलौना खरीदने के लिए, मिठाई खरीदने के लिए, तो चिमटा उठा के ले आया। अमीना ने छाती पीट ली, यह कैसा बेसमझ लड़का है, ना कुछ खाया ना पिया, लाया क्या चिमटा, सारे मेले में तुझे और कोई चीज ना मिली तो यह लोग का चिमटा उठा लाया। थोड़ा गुस्सा होती है, है ना, क्योंकि अमीना जो सोच रही थी ना वो हामिद के लिए सोच रही थी, तो गुस्सा आ रहा था कि, कि एक छोटा सा बच्चा है, इसका बचपन है, हम पैसा इसको इसलिए देते कि कोई खिलौना खरीदे या फिर कोई मिठाई खा ले, ये सोच के पैसा दिए थे। हम ये तो नहीं बोले थे कि चिमटा उठा कर लिया, क्योंकि चिमटा तो हामिद के किसी काम का नहीं है। बट हामिद फिर दादी के बारे में सोच रहा, सोच रहा था, इसलिए वो चिमटा लाया था। यहाँ दोनों एक दूसरे के बारे में सोच रहा है। हामिद ने अपराधी भाव से कहा, तुम्हारी उंगलियां तवे से जल जाती है, इसलिए मैंने इसे लिया। बुढ़िया का क्रोध तुरंत सने में बदल गया। ये सने मुख था। इतना बात सुनते हैं ना, जब हामिद बताता है कि दादी माँ, दादी अम्मा, हम तुमको रोज देखते थे, तुम्हारी उंगलियां जल जाती थी रोटी बनाते बनाते, तो ये बात मेरे दिमाग में था, इसलिए हम चिमटा उठा ले आए। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ना चुप हो जाती है एकदम से। कौन? दादी अम्मा। तो अमीना वो चुप हो जाती है, उसके मन में जो गुस्सा था ना वो प्रेम में बदल जाता है। खूब ठोस रस और स्वाद से भरा हुआ, बच्चों में कितना त्याग, कितना सद्भाव और कितना विवेक है। दूसरे के खिलौने लेते हैं, मिठाइयाँ खाते देखकर कितना ललचाया होगा मन, कितना जब तब ये मन में सोचती है अमीना कि क्या करे इस बच्चे का, इतनी समझदार हो गया, इतना समझदार हो गया हामिद। दूसरे बच्चे को देखा होगा मिठाइयाँ खाते हुए, खिलौना खरीदते हुए, खुद पे कंट्रोल करके, और अमीना के लिए चिमटा लाता है। इतना आसान नहीं है। देखो जिंदगी भी जो है ना बस इसी तरह से है, देखना बहुत कुछ पड़ता है हमको, चाहिए बहुत कुछ हमको, लेकिन सेलेक्टेड चीजें हमको करनी होती है।
सिलेक्टेड चीजें हमको खरीदनी होती है, सिलेक्टेड चीजें हमको पढ़नी होती है। तो ये हम पर डिपेंड करता है, क्योंकि मन तो बहुत कुछ करेगा, ये हम पर डिपेंड करता है कि बातों को कैसे हम समझें और किस समय में कौन सा काम हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, ये हम पर डिपेंड करता है। अमीना की आंखें भर आती है, दामन फैलाकर हामिद को दुआएं देती है। तो ये था कहानी ईदगाह, ठीक है। इस कहानी में हम यही सीखते हैं कि अगर हमारे जीवन में अभाव हो या किसी बच्चे के जीवन में अभाव हो तो समय से पहले परिपक्व हो जाता है, वो समय से पहले जो है वो बड़े लोगों की तरह या बड़े व्यक्ति की तरह सोचने लगता है, ठीक है। फिर इसका भी अगर तुमको क्वेश्चन आंसर चाहिए, अगर कहानी का EXPLANATION अच्छा लगा है नीचे कमेंट करो, क्वेश्चन आंसर चाहिए तो उसके लिए कमेंट करो, आ जाएगा वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो।